नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तेकिराच योटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेट मी 9 प्राइम पर प्राइवेट एलबाम कैसे देख सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको पता नहीं है वीडियो को पूरा जरू डेक लेना मैं आपको शॉर करके बताऊंगा step by step आपको कहा पर जाना है कैसे आपको प्राइवेट एलबाम पोंचना है और कैसे करके आप प्राइवेट एलबाम को देख सकते हैं ठीक है तो अगर दोस्तों आपको ये चीज़ जानना है वीडियो को पूरा जरू डेक लेना आपको पता चल जाएगा ठीक है कि कैसे करके आप जो है प्राइवेट अलबाम बगरा को देख सकते हैं आपके डिवाइस पर या फिर किसी के भी रेटमी के डिवाइस पर ठीक है तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वज़ शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें ये दिया आप दोस्तों ओनलाइन पेसा कमाना चाहते ह तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मेल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले तो दोस्तो हमें जाना है अपने मोबाइल के अलबाम पर ठीक है तो यहाँ पर जाने के बाद दोस्तो प्राइवेट अलबाम है कहा पर तो प्राइवेट अलबाम आपको उपर में मिलेगा लेकिन उपर में जाने के में स्लाइट करने अपने स्क्रीन को ठीक है कुछ इस प्रकट से आपको इसको जो ही नीचे लेकर आना है छोड़ देना है उसके बाद या पर आपको अपना प्राइविड ऐलबाम का पास्वोड बढ़ देना है private album पर password होते हैं, ठीक है? तो उसी के लिए उसको private album कहते हैं जब तक आप password को इड नहीं करोगे, album आप नहीं देख सकते हैं अभी दोस्वीं यह हो गया दोस्तो आपका private album ठीक है? तो यहापर दोस्तो आप देख सकते हैं, लिखाओ अभी है private album चलिये तो ये हो गया दोस्तो आपका private album यहापर आप देख सकते तो कुछ इस प्रकर से दोस्तो आप यहापर private albums को देख सकते हैं बिलकुल आसानी से ठीक है तो अगर दोस्तो आपको देखना है किसी का भी private album तो आपको यह process फोलोग कर लेना है तो आज की इस वीडियो बर्डोस बस इतना ही उमीड करते वीडियो आपको पसने होगा टेंक्स रो राचिंग